आज हम देखने वाले हैं कुछ ऐसी कंपनियां जिनकी 27 तारीख को रिजल्ट आने वाले हैं और Dividend की भी एक घोषणा कर सकती हैं, साथ ही साथ बोनस और स्प्लिट भी मिल सकता है। तो देखेंगे कौन-कौन सी कंपनियां हैं। लेकिन देखिए उससे पहले यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। और देखिए सारी कंपनियों पर डिस्कस नहीं करेंगे, सिर्फ उन्हीं कंपनियों पर डिस्कस करेंगे जो कंपनियां हमें बोनस दे सकती हैं, स्प्लिट दे सकती हैं या फिर Dividend दे सकती हैं। तो देखिए पहली जो कंपनी है हमारी, इसका नाम है wealth first portfolio managers limited और 300 के आसपास का इसका करंट प्राइस चल रहा है। बहुत छोटी कंपनी है, 336 करोड़ की, और इसका जो है रिजल्ट बहुत अच्छा हमें देखने को मिल सकता है, इस पर नज़र बना के रखी जा सकती है। अगला शेयर है हमारा फार्मा सेक्टर का ग्लेनमार्क लाइफ साइंस लिमिटेड और काफ़ी अच्छा इसका भी रिजल्ट हमें देखने को मिल सकता है। इसके बाद Aditya Birla Sun Life AMC, इसको भी हम नज़र में रख सकते हैं। और अनुपम रसायन, ये तो बहुत ही टारगेटेड स्टॉक है, बहुत से लोग इसमें इन्वेस्टेड हैं, तो इस पर भी नज़र बना के रखी जा सकती है। अच्छा रिजल्ट इसका भी हमें देखने को मिल सकता है। इस लिस्ट में देखिए एक ये छोटा सा शेयर भी है जिसका नाम है रिजेंसी फिनकॉर्प लिमिटेड और इसका अगर रिजल्ट ठीक ठाक आता है तो ये बहुत अच्छा टारगेट हमें दिखा सकता है। पेनी शेयर है, 3-4 रुपये के आसपास है, बहुत छोटा शेयर है, लेकिन इसको हम एक एजुकेशन पर्पज़ के लिए वॉच लिस्ट में अपने रख सकते हैं। फिर है इसके बाद BLS Infotech limited और इसके बाद है देखिए गैलेक्सी बेरिंग। ये शेयर तो जो ये गैलेक्सी बेरिंग है इसको तो मैंने खुद पर्सनली मैं इसमें इन्वेस्टेड हूँ, क्योंकि हर बार इसके जो रिजल्ट आते हैं बहुत ही शानदार आते हैं। इस बार भी बहुत अच्छे रिजल्ट आने की संभावना इसकी है। हर बार लगभग दुगना प्रॉफिट ये देता है और सेल्स भी इसकी दुगनी हो रही है पिछले 3-4 सालों से, तो बहुत अच्छा ये रिटर्न हमें इन फ्यूचर दे सकता है। अच्छे रिटर्न ये हमें दिखा सकती हैं कंपनियां ये सभी। फिर आता है देखिए वेदांता, सबका फेवरेट वेदांता, और वेदांता जो है वेदांता हमें दे सकता है एक Dividend 20 से 30 रुपए के बीच। पहले ही बोल दिया है कि ये जो मीटिंग होने वाली है Dividend के रिगार्डिंग होने वाली है, इन्होंने बोला है, और रिजल्ट तो है ही साथ में, रिजल्ट आएगा, बहुत शानदार रिजल्ट आ सकता है इसका। और ये शेयर देखिए कल के दिन बहुत अच्छी रैली हमें दिखाएगा, डेफिनेटली कम से कम 1 से 2% की तेज़ी इसमें ज़रूर आएगी अगर मार्केट पॉजिटिव रहा तो। और जो इसका Dividend है बहुत बहुत ही शानदार मिलने वाला है, हमेशा से ही मिलता है। 21% का इसका Dividend यील्ड बना हुआ है। देखिए तीन कंपनियां हैं ये, फिनोटेक्स, फिर AIA इंजीनियरिंग और आरती ड्रग, और इसके बाद अगर नीचे देखें तो विनोफ्लेक्स लिमिटेड। तो ये बहुत ही शानदार चारों कंपनियां ये होने वाली हैं, इनके रिजल्ट बहुत ही शानदार हमें देखने को मिल सकते हैं, इन पर नज़र बना के रखिए। और मल्टी बैगर रिटर्न देने वाली ये कंपनियां हैं सभी, ये फिनोटेक्स केमिकल, AIA और आरती ड्रग। ये तो अभी तक आप रिकॉर्ड देखेंगे तो बहुत शानदार इनका पिछला रिकॉर्ड भी रहा है। अभी तक तो हमने देखे ये जो 27 तारीख में रिजल्ट आने वाले हैं, अब ये देखते हैं 28 जनवरी को देखिए तो इसमें जो मोस्ट वेटेड रिजल्ट रहेगा वो रहेगा आर पावर का, यानी कि रिलायंस पावर 28 जनवरी को, क्योंकि अभी पैनी शेयर की श्रेणी में आता है, कभी बहुत अच्छे रिटर्न भी इसने दिए हैं, तो इस पर भी नज़र बना के रखी जा सकती है। और देखिए जो सबसे रडार पर रहने वाला है शेयर वो है विकास इकोटेक लिमिटेड। 30 जनवरी को इसका भी रिजल्ट आएगा और इसका इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि देखिए अभी इसी का जो साथी है विकास लाइफ केयर, उसने रिजल्ट दिया है और रिजल्ट इतना शानदार था कि हर जगह बढ़त देखने को मिली और प्रॉफिट तो लगभग लगभग 4 गुना हो गया है उसका। तो इसमें भी कुछ ऐसे ही रिजल्ट की एक्सपेक्टेशन है। देखिए उसका जो कारण था ये था कि उसने अपना कर्जा कम कर दिया है, जिस वजह से उसे अब ब्याज नहीं देना पड़ रहा है, तो उसका प्रॉफिट बहुत शानदार बढ़ा है। ऐसा ही इसके साथ भी हो सकता है अब, क्योंकि इसने भी कर्जा लगभग अपना ख़त्म कर चुकी है ये कंपनी भी। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।